देवताओं की गुरु ब्रेश्पती मार्गी होने जा रहे हैं 24 जौंबर 2022 से 22 अप्रेल 2023 तक इस विशेश कारेकरे में आप सब भी का स्वागत हैं आज हम बात करेंगे मेश राशी से मीन राशी तक ये मारगी काल का आप पर क्या शुब और अशुब असर पड़ेगा देवताओं की गुरु ब्रेश्पती को सिक्षा, धन कमाना, विवाह, संतान का कारक माना जाते हैं यदि वैक्ती की कुडली में ब्रेश्पती शुब होते हैं तो उसे सारी सुख सुविधाएं और धनवान बना देता हैं और वहीं अगर ब्रेश्पती कमजोर हो तो इन सभी चीज़ों का सुख न मिलकर बलकि दुख रहता हैं ये लगन में बहुत बलवान होते हैं संतान और ग्यान के लिए सबसे महतुण माने जाते हैं इस्तियों के लिए से पती का खारक माना जाता है और बलवान ब्रेश्पती के दशा में भाग ये चमक जाता है जब ग्रह सीधी चाल चलते हैं उसे ग्रहों का मारगी काल कहते हैं इस बार ब्रेश्पती मारगी होने जा रहे हैं जिसका सीधा असर सभी राशियों पर लगबख शुभी पड़ेगा तो 24 सवंबर से लेकर 22 अपरेल तक क्या रहेगा आईए शुरुबात करते हैं मेश राशी से प्रेसातियों मेश राशी में 9,000 और 12,000 के लॉड़ होकर अब 12,000 में ही मार गियोंगे माता, भवन, भूमी, वाहन, इन्वेस्मेंट और शुब और मांगली कारियों पर खर्चोंगे जिनकी शादी होने वाली है वो दूम दड़ा के से होगी नई हो रहे थी उनके भी योग बनने शुरू हो जाएंगे अपना कोई भी सपना है तो उसे पूरा करने का ब्रैश्वती आशिरवार देगी और आपके बिजनस में कोई बड़ी डील गवर्बेंट के साब से हो सकती है Employed persons के लिए यह मार की काल आशा की नई किरन लेकर आ रहा है Unemployed persons के लिए Multitasking Ability और जौब के नई अवसर प्रदान करेंगे समाज, परिवार, गली, महले में आपको जिस्पेशल काम कर पाएंगे आपकी रूची बड़ेगी आपका ट्रेवल शांदार होगा बस खर्चे और कर्जे ज्यादा ना हो जाए इस पर ध्यान दिए परिवार में आपसी कलह को आप रोग पाएंगे, आपके लिए एक काम बहुत अच्छा है कि आपका common sense बहुत अच्छा काम करेगा आपके काम तेजी से बनेगे, दुश्मन भी अप्शान्त होंगे student, artist और players के लिए अपने जो सपने हैं, उसे साकार करने के लिए आपको अलग प्रकार की strategy अपनाने पड़ेगी, तब जाकर आपके लिए समय अलोकूल हो गए आप देवताओं की गुरु ब्रैश्पती के लिए गुरुवार की रात को सवा, पाव, चने की दाल को भीगोलें और दूसरे दिन, यानि गुरुवार को एक काम करना है और शुकरवार को भीगी हुई दाल गुड के साथ आप गाये को खिला दीजिए, प्रियसातियों, आप एक देवताओं की गुरु ब्रैश्पती को और मजबूत करने के लिए पीली चीज़ों को गुरुवार को धान करें और हो सके तो गुरु प्रदोश का भरत करिए और साथ में अगर संबव हो तो आपको स्टेडी माटीरियल, यूनिफॉर्म, किसी बच्चे की सिक्षा के लिए कुछ धन कर्च जरूर करना चाहिए बात करते हैं व्रशब राशी की, यहां एड़ ताउस और इलेवन ताउस के लॉड़ ओकर इब इलेवन ताउस में मार गी हो जाएंगे नए सिरे से इंकम तैय होगी, डूबावा बिजनस वापस चल पड़ेगा, पैसा कमाने के नए अवसर आपको मिलेगी इसके साथ साथ, पैसे से पैसा कमाना, शेर बाजार, जमी जाधार की वह एच्छी डील हो सकती है, आकस्मिक धनलाप, कोई लोटरी या किसी और प्रकार से धनलाप हो सकता है बिजनस में, आपको पार्टनर्शिप में थोड़ा ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि आपके अदर एहंकार और जुबान खराब होने कवज़े से आपके रिष्टे खराब हो सकते हैं आपको कोशिश करने चाहिए, अपने फाइनेशल स्टेटिस को और बहतर बनाए जाए और एक काम और आपको करना चाहिए, कि अगर आप जौब कर रहे हैं, तो जौब के साथ नई जौब या बिजनस कर सकते हैं, साइड इंकम के लिए कुछ प्लानिंग हो सकती हैं, जैसी समस्यां हो सकती हैं, गलत और गलत समय पर बोजन के कारण, फैमिली लाइफ और लव लाइफ की बात करें, तो रोमांच और रोमांस बढ़ेगा, संतान प्राप्तिक योग बनेगे, संतान के लिए खुशी के समाचार आपके आने वाले हैं, जो शादी शुदा नहीं उनके लिए अच्छे ओफर आ सकते हैं, शादी हो सकती हैं, शादी शुदा लोगों के मेरिट लाइफ में खुश्यों बरे पल आने वाले हैं, अगर कोई डैवार्ज ये सेपरेशन की नौपत आगे ती वापस ठीक हो सकता है, स्टुडेंट आर्टिस और प्लेयर्स के लि अंतर लगातार बोलते रहें, गुरु के लिए पीली चीजों का गुरुवार को दान करना चाहिए, अपने गुरु का ध्यान करें, सिक्षा और दिक्षा प्राप्त करिए, इसके साथ साथ स्टुडी माठीरियल यूनिफॉर्म किसी गरीब बच्चे को जरूत मन बच्चे आपको प्राफिट बिलेगा, यह याद रखेगा, जॉब बदल सकते हैं, बिजनस में कुछ बदलाव कर सकते हैं, आपके पास हुनर बहुत शांदार होगा, नई स्किल्स सीखने का मौका बिलेगा, आकस भी दनलाव की योग बनेगे, और पैसा जोड़ना, और जोड़े पासा ध्यान ज्यादा देना चाहिए, योग प्रानायम इस पर ध्यान दीचिए, रिश प्रोटीन लीजिए, स्पोर्स एक्टिविटी जॉइन करिए तो आपका उत्सा बढ़ेगा, परिवार में शांती का बाहुल आपको बनाना पड़ेगा, दिल सुकून के साथ अगर तो मन में शांती बहुत होगी, उससे आप बहुत अच्छा सूच पाएंगे और अच्छा कर पाएंगे, नई टेकनोलोजी सीखना, नई मशिनरी, कुछ नई चीज़े अपने गर ऑफिस के लिए खरीदेने के मौके में लेगे, आपको देवताओं कि गुरु प्रेश्पत जो पीत वस्त्र आप किसी ब्राह्मन देवता को दे सके, करक राशी के बात करते हूं, करक राशी में देखे, नई ताउस के लॉड़ ओकर आप नाई ताउस में मार गियो जाएंगे, भागी आपका साथ देगा, भागी से आपको करम मिलेगे, और करम से आपको लाब देवताओं के गुरु ब्रैश्पती का आपकी राशी पर दृष्टी संबंद, आपके लिए नई सौगात लेकर आ रहा है, दूसरा काम, आपके डिग्निटी औरा और मजबूत होंगे, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, नेम एन फेम आपका बढ़ने वाला है, इसके स आपको कोई ऐसा काम जो पैसे से पैसा बनाने को, आकस में दनलाप का हो, वो सारे आपको मिले वाले है, अगर आप अपने बिजनस की नई ब्रांच खोलना चाहते है, नेटवर को बढ़ाना चाहते है, तो कॉन्टेक्ट, कॉन्टेक्ट दिलाएंगे, और सुनेरे नई Employed Persons के लिए Job Satisfaction Level में थोड़ी सी कमी आ सकती है, आपके लेट लती फिर आलसी मज़े से, Unemployed Persons को जौब मिल सकती है, लेकिन आपकी Skill Quality ही उस जौब पर आपको टिका कर रखेगे, Determination और Discipline, नई पढ़ाई करना, पढ़ाई में कुछ परिवर्थन करना, ये सब आपके रिशुब रहेगा, अपने Skill को और Develop करने की कोशिश करने चाहिए, बाई बैनों के साथ अगर को संपती का किसी प्रकार के विवाद था, तो वो अब आप Solve कर देंगे, Love Partner, Life Partner, Business Partner का मूड देखकर अपने Strategy Change करें, समाज परिवार में मान सम्मान के साथ आपका ओदा गरीब लोगों को पीली चीज़े दान करें, इसके साथ साथ, Study Material, Uniform या कोई भी ऐसी चीज़ जो पढ़ाई लिखाए के हिसाब से हो सके, उससे डोनेट आपको जरूर करना चाहिए, आएए बात करते हैं, सिंग राशी कियों, यहाप पर 5 ताउस और 8 ताउस के लॉड़ अब 8 ताउस में मारगी हो जाएंगे, आपका common sense बहुत अच्छा काम करेगा, आप अपने skill, quality, ability, views, ideas के अनुसार अपने strategy ताई करेंगे, माता, भवन, भूमी, वाहन, investment, शुब और मांगली कारों पर खर्चोंगे, ट्रेवल बहुत अच्छा होगा, जिनकी शादी नहीं ह कोई है, होने के योग बन जाएंगे, घर में कुछ ऐसा होगा, जो स्थाई संपती बढ़ा सकता है, पैसा सेव करने मौके बलेंगे, और पैसे से पैसे कमाने के मौके बलेंगे, बस लगातार मेहनत और smart work जरू करेगा, इसके साथ साथ, अपना कोई भी बड़ा सपना है, उससे साकार करने का आपको मौका जरूर बलेंगे, और आपके बिजनस में, आपके सर्विस आपकी पहचान बनाईगे, आफ्टर सेल सर्विस अच्छी करिए, लोगों को, ग्रहकों को, उनके एसाब से आप टैकल करिए, एंप्लॉइड परसन हो या अने नई जॉब के करते हैं, उनके लिए बड़ा अच्छा समय है, इस्टुडेंट, आर्टिस और प्लियर्स के रिजल्ट अच्छा आएंगे, बिजनस में नया पन, जॉब में भी नया पन, ये दोनों हो सकता है, इसलिए आप पूरे डिटर्मिनिशन के साथ काम करिए, गुरुवार के दिन दारमी पुस्तकों के दान, पीले वस्त्रों के दान, पीले फल का दान, इस्टेडि मेटरिल उनिफर्म का दान करना आपको बड़ा आशरवाद दिला सकता है, बात करते है कणिया राशिकी, दो केंदर गरदी पती ओकर केंदर में रहेंगे, उसमें एक तो फोर्त आॉस के live partner और business partner के साथ bonding मजबूत रहेगी professional रिष्टे भी आपके और अच्छे रहेंगे इसके साथ साथ आप business शुरू कर सकते हैं business में expansion कर सकते हैं नई लोगों को recruit कर सकते हैं कुछ ऐसा जो आपके business में आपको satisfaction दे सके जिनकी शादी नहीं हुई है डोल नगारे बज़ने का time अब आ चुका है इसके साथ साथ आपकी dignity औरा मजबूत हो का confidence बढ़ेगा एंकार भी साथ में आएगा नया income source आपका generate हो सकता है भाई बेनों से संबंद आपके सुदर सकते हैं आप business man हैं या woman हैं लंबे समय से किसी business के idea पर काम कर रहे हैं तो किसी को बताया नहीं idea को आप apply कर देजिए Employed persons के लिए promotion, transfer और job में दूर दराज में जाकर काम करने योग बन रहे हैं आपकी profession life बहुत अच्छे और आकस्वी दनलाब आपको दिलाएगी लॉंग टर्म शेर बाजार में investment आपके लिए शुब रहे हैं और परिवार में पिता के साथ मन बेद और मधवे थे वो दूर हो जाएंगे गुसा और एहंकार आपके लिए बहुत बड़ा week काम करेगा उस पर द्यान दिजिए लंबे समय से चली आरे विमारी का अब इलाज मिल जाएगे स्टुडेंट, आर्टिस और प्लेर्स अब प्रॉपर तैयरी कर लिजिए या ब्रैश्पती आपकी पढ़ाई और उसके अनुसार आपको अच्छा लाब देकर आपका बविश्य बन सकता है गुरुवार के दिजिए बढ़ का एक पत्ता लीजिए उससे साब दो लीजिए उस पर पांच अलग अलग प्रकार की मिठाया और तीन इलाइचे रख दीजिए इसे गुरुवार को इपीपल वरक्ष के पास पर रख दीजिए एक दीपक जलाए हाज जोड़कर अच्छी सिक्षा अच्छी पढ़ाय लिखे अच्छे जीवन के लिए आप प्रार्थना करिए इसके साथ पीले वस्त्र पीले फल गुरुवार को डोनेट करने चाहिए औ और किसी को स्टेडी मैटरियल यूनिफॉर्म जरूर देना चाहिए आए ये बात करते हैं तुला राशी की देवताओं के गुरुव ब्रेश्पतियां थर्ड आउस और सिक्स आउस के लॉड़कर सिक्स आउस पर रहेंगे पुराने रोग दूर हो सकते हैं लेकिन पेट की के लिए कुछ त्याग करने पड़ेंगे माता बवन भूमी वाहन इंवेस्मेंट शूब और मांगली कारें पर खर्च होंगे यॉब और बिजनस में प्रोफिश्ट लाइप बदलाव अब जरूरी है वही आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देंगे पैसा जोड़कर पैस पर्सनल और प्रोफिश्ट लाइफ वे रिष्टे खराब हो सकते हैं इस पर द्यान देना पड़ेगे सोशल मीडिया हो या सोशल लाइफ है इसमें आप कुछ अच्छा करेंगे गर से बाहर आप सबका द्यान रखेंगे गर में नहीं द्यान रखेंगे इसलिए ग्रैक्ले के दिन मंदिर में केसर और चने की दाल कर दान करें और साथ में पीले वस्र पीले फल गुरुबार को दीजिए किसी गरीब बैक्ती की बच्चे की सिक्षा का पूरा खर्ज उठा लीजिए लाब बिलेगा पीला तिलक केसर का लगाकर हर रोज निकलिए कंट पे लिए पार्टर को लाइफ पार्टर बनाया जा सकता है आकस्पी दनलाब शेयर बाजार और जमी जायदाद पर लॉंग टर्म में कोई डील आपके हो सकती है इसके लिए शुब काम नहीं और इंकम सूर्स जेनरेट हो सकता है नया कुछ परिवर्टर हो सकता है जितना मेहनत करोग है या फिलेंट्रोफिस्ट हैं तो आपको सक्सेस आपके क्रियेटिव और इन्योवेटिव आइडियास के अनुसार बिलेगी एंप्लाइट परसंस अगर लंबे समय से खुद का काम शुरू करना चाहते तो अब शुरू होने का योग आ चुका है अनप्लाइट परसंस को जॉब सैटिस्फरक्शन निभी लेगा लेकिन जॉब ज़रू मिल जाएगी मेरे प्रियसातियों आपका पैसा आपकी गारी कमाई सही जगह पर लगे इसके लिए ऐसे लोगों से दूर रहें जो आपको कोई लोग लुभावन कोई तरीके बताते हैं रात और रात कर अरब बिलेगी आपकी काबिलिट के अनुसार आपको सकस्श जलू बिलेगी गुरूवार के दिन पीले वस्त्र धारन करें एक पीला वस्त बिछाएं फिर उस पर बेसं के सवा की लोगे लड़्ू बनाकर कुछ अप मपने कर साथ आप मंदिर में कर दान करने चाह檄ए विश्ञ दनु राशी की, दनु राशी में सबसे पहले देखिए, आपकी राशी और फोर्टाउस की लॉड ओकर फोर्टाउस भी मारगी होने वाले हैं, एक तो माताजी के स्वास से पर द्यार नखना पड़ेगा, भूमी, बवन, वाहन, इंवेस्मेंट, गरमे शुब और मांगली का आइजन होने वाले, खर्चे होने वाले, जेब डिली होने वाले, तैर हो जाएं, ट्रेवल बहुत अच्छा होगा, नई शॉपिंग, नई चीज़े खरीदने के मौके भलेगे, इसके साथ साथ, पिता के साथ संब्ध अच्छे होना या पिता को खुद को बड़े लाब ब सकते हैं, नया इंवेस्टमेंट, पैसे से पैसा कमाने के लिए आपको लाब देंगे, अगर आप नया बिजनस करना चाहते हैं, जोब परिवर्थन करना चाहते हैं, तो यहाँ आपके लिए प्रॉफिटेबल रहेगा, एंप्लॉइड पर्संस अपने वर्किंग स्टाइल अपने वर्किंग कल्चर में थोड़ा तब्दिल लाकर बॉस की आँखों में आ जाएंगे, और वो भी शुब नाजरों के साथ, अनेंप्लॉइड पर्संस के लिए, फील्ड से अटकर कोई करियर ऑपर्शनेटी आ सकती है, सोच समझ कर चुनाव करें, लव पार्ट और ल आएगा जो कि आपको खुश्यां दे सकता है, पर्फॉर में शांदा रखियेगा, घुरुवार के देना, विश्व साहसर नाम के पार्ट करना, ब्राहमनों को बोजन करवाना, पीले वस्त देना, पीले फल खिलाना, किसी गरीब बच्चे को स्टड़ी के लिए कुछ देन उससे आपके नए इससे या नए तरीके से प्रॉफिट आपका शूरू हो सकते है, तैर हो जाएं, जिनकी शादी नहीं हुई है, योग आ गया है शादी करने के, हो चुकी है, संतान का योग बनेगा, बिखर चुकी है शादी, वापस उधरने के मौके बिलेगे, तो यह काम करें, स्टार्ट अप, एंटर्परियोर और फिलिंट्रोफिस्ट के लिए, यह जंडे गारने वाला समय आने वाला है, फैमिली लाइफ पे, आपको अगर संतान नहीं है, तो यह सुक अब आपको बिलने वाले है, आपको लव पार्टर और लाइफ पार्टर साद रोमा करें, और लक्ष्मी चाले साथ का पार्ट करें, सुक सम्रती के लिए, पीले वस्तर, पीले फल, आपको गुरुबार को डोनेट करना चाहिए, किसी को स्टेडी मेटरियल यूनिफॉर्म देंगे तो और अच्छा रहेगा, बात करता है कुम राशी की, यहां पर 11 आउस और सेकंड आउस के लॉट होकर अब सेकंड आउस में रहेंगे, पैसा जोडने का आपको आउसर बिलेंगे, पैसे से पैसा कवाने का आउसर बिलेंगे, रोग ठीक हो सकता है, करजे चुगा सकते हैं आप, इसके साथ साथ दुश्मनों को भी दोस्त बना लेंगे, कॉमन सेंस बड़ा शांदार काम करेगा, जिससे इनोबेटिव और क्रेटिव आइडियास आएंगे, आपके जॉब और बिजनस में परिवर्तन होगा, पिताक साथ सम्मथ अच्छे होंगे, आपको लाब लाब मिलने मले हैं, बिजनस में फाइनेशल डिपार्टमेंट और हर काम को अ आप अगर मेरिटल लाइफ और लव लाइफ पे कोई डेगिटिविटी जुड़े वे थे, तो वो पॉजिटिविटी आ जाएगी, दोनों मिलकर गारी आगे बढ़ाएंगे, फैमिली लाइफ पे नया मेहमार आ सकता है, दूसरों के दाखल अंदाज ये बरदाश्ट मत कर लेगा, इस्टुडेंट आर्टिस और प्लेर्स के लिए यह एक नया दोर आने बाले बड़ी सफलता के लिए, बड़ी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, बात करते हैं मीन राश्टी के, टैन ताउस और आपकी राश्टी के लॉडड होगा, आप आपकी राश्टी में गुर प्रोद कराएगी, अब पत्री को भी आप प्रोफेशन या फिर बिजनस में ला सकते हैं, इल्लीगल एक्टिविटी से दूर रहें और ऐसे लोगों से जो दोखा देते हैं, उनसे सावधान हो जाए, क्योंकि एमोशनल अत्याचार आपके साथ पहले भी बहुत हुए हैं, एम्प्लॉइट परसंस को थोड़ी परिशानी का सामना करना पड़ सकता है, किसी दूसरे की गलती आपको परिशान कर सकती है, इसलिए ध्यान रखना पड़ेगा, अनेम्प्लॉइट परसंस के लिए जॉब पोर्टल में कुछ बदलाव होंगे और वर्दान सावित होगा फैमिली लाइफ में कोई त्याग करना पड़ेगा जिस से आपको बड़ा लाब बिल सकता है, मेरिटर लाइफ और लव लाइफ में आपको हमेशा जबान पर अच्छे शब, चेहरे पर मुस्कराट और कभी कबार एक अच्छा गिफ्ट अपने पार्टनर को देना चाहिए स्टुडेंट आर्टिस्ट और प्लेयर्स के लिए बंद के अनुसार काम होंगे, कुछ स्ट्रिम चेंज होगी, जौब के साथ पढ़ाई, पढ़ाई के साथ जौब करने का आपको अवसर जरू ब लेंगे, गुरुवार के देना, पीले आसन पर बैटकर ओम ब्रेम ब्रहस से आप देंगे, तो ब्रेश्पती आपको माला माल कर देंगे, मेरे प्रियसातियों स्वस्त रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए, आप मुझसे फरसली बिल भी सकते हैं, टेलिफॉनिक और वीडियो कॉन्फरेंसिंग अपॉन्मेंट के द्वारा भी जूट सकते हैं, देगे नमबर पे संपर करके पूरी जानकारी बिलेगी, आज के लिए तना ही, प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशरवार्ट